Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. Let's start today topic. So basically आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं विटामिन्स के बारे में। देखिए ये टॉपिक मैं इसलिए ऐड कर रहा हूँ क्योंकि ये टॉपिक जो है एज पर योर एग्जामिनेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली जहाँ तक मैंने देखा कि जितने क्वेश्चन विटामिन्स पे बन रहे हैं वो ये बन रहे हैं कि कौन से सोर्स है विटामिन का, उस विटामिन का नाम जो है वो दूसरा क्या है, जैसे कि विटामिन ए को और किस नाम से जानते हैं, और इसकी डेफिशिएंसी जो है मतलब इस विटामिन की कमी से कौन से रोग होते हैं। तो मैंने एक चार्ट बनाया है, शायद ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं विटामिन जो है एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल है। ये ऐसे मॉलिक्यूल है जो कि हमको बाहर से इंटेक करने पड़ते हैं, हमको मिल्क के साथ या अच्छे अच्छे फ्रूट्स न्यूट्रिशन खाने पड़ते हैं जिससे कि हमें बहुत सारे विटामिन जो है वो पूरे हो जाए। अगर आपके शरीर में विटामिन जो है आप पूरी पूर्ति जो नहीं कर पाते हो तो आपको कोई ना कोई डेफिशिएंसी से कोई ना कोई रोग जो है वो हो जाता है, कोई डिजीज जो है वो हो जाते हैं। तो vitamin are essential molecule in our body. So हमको जो कि ये कहाँ से लेने पड़ते हैं, बाहर से हमको इंटेक करने पड़ते हैं। बेसिकली विटामिन टू टाइप के होते हैं, जैसा कि आपको पता ही होगा। फैट सॉल्युबल होते हैं। फैट सॉल्युबल मतलब जितने भी आपके विटामिन ए, डी, ई, के, ये चार विटामिन जो है फैट सॉल्युबल विटामिन है, और रिमेनिंग जितने भी है आपके वो वाटर सॉल्युबल, जैसे कि विटामिन एस्कॉर्बिक एसिड है, विटामिन सी है आपका, विटामिन बी जो है, ये दोनों जो है आपके वाटर सॉल्युबल है, और बाकी सब विटामिन जो है ए, डी, ई, के, ये आपके फैट सॉल्युबल है। अब ये विटामिन जो है आपके फैट सॉल्युबल, ये आपकी बॉडी में काफ़ी लंबे समय तक रहते हैं। क्यों? क्योंकि ये फैट सॉल्युबल है। ठीक है, वाटर सॉल्युबल क्या होते हैं, आप वाटर सॉल्युबल विटामिन जो है वो आपकी बॉडी में ज़्यादा देर तक रुकते नहीं है, वो आपकी बॉडी में एक्सक्रीट हो जाते हैं, इसलिए आपको वाटर सॉल्युबल जो विटामिन है ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक करने पड़ते हैं। ठीक है, तो फैट सॉल्युबल जो है आपके शरीर में काफ़ी लंबे समय तक रुकते हैं, जबकि वाटर सॉल्युबल जो है वो शॉर्ट पीरियड के लिए रहते हैं। चलिए, तो यहाँ तक तो सबको पता ही होगा। नेक्स्ट इस चार्ट की मैं बात कर रहा था जिसमें मैंने सारे विटामिन जितने भी है आपके लगभग जो तेरह असेंशियल विटामिन है उन सबको मैंने लिया है। फर्स्ट आपका आता है विटामिन ए, इसकी सॉल्युबिलिटी फैट सॉल्युबल है सर। इसका फूड सोर्स जो है वो कौन सा है, देखिए green leaves, vegetables, ripe yellow fruits, guava, milk, liver, nuts, tomato और orange, carrots and broccoli, watermelon, ये सारे इसके फूड सोर्स है। और मेन चीज यहाँ पे इसकी डेफिशिएंसी से कौन सा रोग होता है, तो जैसे कि हम जानते हैं नाइट ब्लाइंडनेस और ये हाइपरकेराटोसिस जो है विटामिन ए की कमी से होता है। नेक्स्ट आता है आपका विटामिन बी वन, जिसको कि हम थायमीन के नाम से जानते हैं। देखिए इसका नाम जो है वो अदर, वो आप याद कर लेना क्योंकि इस टाइप का भी क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। ये विटामिन जो है वाटर सॉल्युबल, बस आप इतना सा सिंपल सा याद रखिए। ये यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ए डी, चलिए ए डी ई के जो है ये चार विटामिन ये फैट सॉल्युबल है, और बी और सी जो है आपका वो है वाटर सॉल्युबल। इतना याद रखिए, याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम।
जी हाँ, विटामिन बी वन थायमिन पे वाटर सॉल्युबल है sir, fresh fruits, potato, sweets, potato, corns, nuts, wheat, milk, black beans, इन सब में जो है विटामिन बी वन जो है आ, बहुत ही अच्छी मात्रा में रहता है। और विटामिन बी वन की कमी से जो है आपको बेरी बेरी रोग जो है वो हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका विटामिन बी टू, जिसको कि हम रिबोफ्लाविन बोलते हैं। ये भी वाटर सॉल्युबल है, बस जो भी विटामिन बी जो है वो सारे के सारे वाटर सॉल्युबल है। यहाँ पे इसका फूड सोर्स जो है वो banana, dates, mushroom, grapes, mangoes, peas, popcorns, ये सारे जो है इसके फूड सोर्सेस हैं। और इसकी कमी से, विटामिन बी टू की कमी से आपको स्लो ग्रोथ, मतलब बच्चों में जो है ग्रोथ होती है वो आपकी ग्रोथ जो है वो रुक जाती है। और सोर्स आई का मतलब है आंखों में ज़्यादा खुजली आना, सूखापन रहना, आंखों में रेडनेस होना, तो ये सारा की सारी जो आपकी विटामिन बी टू की कमी से रहता है। नेक्स्ट आता है आपका विटामिन बी थ्री, जिसको कि हम नियासिन के नाम से जानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना, विटामिन बी थ्री नियासिन के नाम से जानते हैं। वाटर सॉल्युबल है, meat, fish, egg, milk product में ये रहता है। और इसकी कमी से पालेग्रा रोज हो जाता है, पेलेग्रा जिसको हम बोलते हैं। पेलेग्रा कैसा रोग है जिसमें कि आपके मुंह से स्मेल आने लग जाती है ना, पाइलेग्रा बोलते हैं। तो इस टाइप के बोलते हैं विटामिन बी थ्री की, या फिर आपके मुंह में छाले हो जाते हैं, है ना। तो हम कौन सा टैबलेट लेते हैं, बिकासुल कैप्सूल जो आता है वो आप प्रेफर करते हो कि आपके मुंह में छाले हो गए तो हो सकता है विटामिन बी थ्री की कमी हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट विटामिन सी, जैसा कि आप जानते हैं विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड जिसको कि हम बोलते हैं, आपके नींबू, संतरा जूस सब में फ्रेश जूस जो है इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में रहता है। और सबसे हाईएस्ट अमाउंट में विटामिन सी जो है वो आपके आंवला में रहता है। जैसा कि आप जानते हैं ड्यू टू कोरोना हमने बहुत सारा विटामिन सी खाया और इसकी कमी से जो है स्कर्वी रोग जो है वो हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है आपका विटामिन डी। विटामिन डी क्या है सर? ये फैट सॉल्युबल है, ये fish, egg, liver, beef, chicken इन सब में रहता है और इसकी कमी से रिकेट्स या ऑस्टियोमलेशिया जो है वो हो जाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है यहाँ से ये आता है कि रिकेट्स जो रोग है ये आपके अडल्ट में रहता है। और चलिए सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस। जी हाँ, तो यहाँ पे चल रहे थे हम। जी हाँ, विटामिन डी जो कि फैट सॉल्युबल है और ये जो है इसकी कमी से, विटामिन डी की कमी से जैसे कि आप जानते हैं हमारे शरीर में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन जो है वो कम हो जाता है, जिसको कि विटामिन डी का जो मेटाबॉलिज्म में रहता है, कैल्सीफो जो हमारे बॉडी में रहता है, जिसकी कमी से, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया जो हो जाते हैं। देखिए रिकेट्स जो रोग है वो एक्चुअली मोस्टली बच्चों में रहता है और ऑस्टियोमलेशिया जो है वो बच्चों और अडल्ट दोनों में रहता है, ठीक है। तो विटामिन डी की कमी से बच्चों में जो रोग होता है वो रिकेट्स होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है विटामिन ई जो है वो भी फैट सॉल्युबल है सर, है ना। पोटैटो आपके आलू में, मैंगो में, मिल्क में, नट्स में, इन सब में विटामिन ई रहता है। स्पेशली बादाम में जो है आपके विटामिन ई रहते हैं। नेक्स्ट आता है आपका विटामिन ई की कमी से आपको हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, हीमोलाइसिस हो सकता है, है ना। ये सारे रोग जो है विटामिन ई की कमी से हो सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है vitamin K, it is most important vitamin. जैसे कि आप जानते हैं ये टमाटो में, ब्रोकलाई और आपके काजू में रहते हैं, मैंगोज़ में विटामिन के जो है प्रचुर मात्रा में रहता है और इसकी कमी से आपको हीमोरेज रह जाता है ना, हीमोरेज जो डेफिशिएंसी रहती है, ब्लड से रिलेटेड ये डेफिशिएंसी है, ठीक है। तो ये सारे के सारे विटामिन जो है जिसकी हमने सॉल्युबिलिटी, इसके फूड सोर्स और इसकी डेफिशिएंसी ऑफ डिजीज, इसके बारे में हमने अच्छे से देखा। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, यहाँ पे एक और क्वेश्चन आ सकता है आपके, देखिए कि जितने भी विटामिन है, एस्कॉर्बिक एसिड को हम विटामिन सी बोलते हैं, विटामिन बी सिक्स को हम पायरिडॉक्सिन बोलते हैं, ठीक है ना। थाइमिन यहाँ पे देखिए, रिबो विटामिन बी टू को हम रिबोफ्लाविन बोलते हैं, विटामिन बी थ्री को हम नियासिन बोलते हैं, है ना। ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है आप एक बार उसके सारे के सारे अल्टरनेटिव जो नेम है वो असेंशियल रूप से याद कर लें, क्योंकि हो सकता है यहाँ पे आपको एक किसी विटामिन का दूसरे नाम से भी आपको पूछने की कोशिश जो है, मतलब पॉसिबिलिटी है कि आपको यहाँ से भी क्वेश्चन जो है वो मिल सकता है। चलिए, तो कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। और मैं आपको बताना चाहूँगा जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो पे नए हैं, असिस्टेंट डेयरी केमिस्ट और लैब असिस्टेंट के आपके जितने भी as per syllabus examination point of view से टॉपिक हैं, चाहे वो एमसीक्यू हो, वो सारे के सारे एक प्लेलिस्ट बना के रखी मैंने। इस वीडियो के एंड में आपको यहाँ पे एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उस पर क्लिक करना, एक ही क्लिक पे आपको सारे वीडियो जो है दिख जाएंगे। Thank you so much for watching, keep watching, stay tuned.